तो आज की यह वीडियो हमने कमेंट के ऊपर बनाई है। एक दीदी का कमेंट है, दीदी ने हमसे पूछा है, दीदी FL CRP की नौकरी के बारे में बताइए। तो दीदी आज की इस वीडियो में हम आपको FL CRP की नौकरी के बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे कि FL CRP की नौकरी किस प्रकार की नौकरी है, कार्य क्या करना होगा, मानदेय कितना मिलेगा, किस हिसाब से मिलेगा, FL CRP की नौकरी में आवेदन करने हेतु योग्यता पात्रता चयन प्रक्रिया क्या होगी और एक ब्लॉक में कुल कितनी FL CRP रखी जाएंगी। तो संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं। तो आज की यह वीडियो आप सभी दीदियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देख लीजिएगा ताकि आप सभी को FL CRP की नौकरी से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दीदी राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत बने स्वयं सहायता समूह के तहत महिलाओं को वित्तीय साक्षरता से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए FL CRP का चयन किया जाता है और यह FL CRP की नौकरी स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत बराबर निकलती रहती है। स्टेप बाय स्टेप इस नौकरी का आवेदन सभी ब्लॉकों पर लिया जाता है और स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत कार्यरत दीदियां इस नौकरी में आवेदन करती हैं। सबसे पहले हम आप सभी को बता देते हैं FL CRP का मतलब क्या होता है, यानी FL CRP का फुल फॉर्म क्या है और स्वयं सहायता समूह में FL CRP की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो F से हो गया आपका फाइनेंशियल, L से हो गया लिटरेसी, C से हो गया कम्युनिटी, R से हो गया रिसोर्स, P से हो गया पर्सन। फाइनेंशियल का मतलब होता है वित्तीय, वित्तीय बोले तो धन, लिटरेसी का मतलब होता है साक्षरता, कम्युनिटी का मतलब होता है समुदाय, रिसोर्स का मतलब होता है संसाधन, पर्सन का मतलब होता है व्यक्ति, यानी वित्तीय साक्षरता, सामुदायिक संसाधन, व्यक्ति। FL CRP का यही फुल फॉर्म होता है जो हमने आपको इंग्लिश में भी समझाया है और हिंदी में भी। तो दीदी स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत FL CRP की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके बारे में जानते हैं विस्तार पूर्वक। तो यहाँ पे आप सब देख सकते हैं, अधिकतर ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली महिलाएं अपने स्वयं के धन के वित्तीय प्रबंधन या बैंकों से उपलब्ध वित्तीय उत्पादों और सेवाओं से अवगत नहीं होती हैं। इस महत्वपूर्ण समझ की कमी के कारण स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को कई बार समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से वित्तीय साक्षरता कार्यक्रम की जरूरत पड़ी और इस कार्य को करने के लिए वित्तीय साक्षरता समुदाय संसाधन व्यक्ति की आवश्यकता पड़ी। यानी स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत जो भी ग्रामीण महिलाएं जुड़ी हुई हैं उन सभी महिलाओं को वित्त से संबंधित जानकारी प्रदान की जाएगी, यानी धन के बारे में उनको जानकारी दी जाएगी कि किस प्रकार से वह अपने धन का कुशल पूर्वक बचत कर सकती हैं, उसको संभाल कर कैसे रख सकती हैं ताकि उनकी इनकम में वृद्धि हो सके। तो चलिए अब जान लेते हैं FL CRP दीदी के कार्य एवं उत्तरदायित्व क्या है। तो इसमें पहला पॉइंट है, आवंटित स्वयं सहायता समूहों का बेसलाइन सर्वे करके सक्षम ऐप पर दर्ज करते हुए वित्तीय साक्षरता पर 3 सत्रों में समूह सदस्यों को विस्तृत प्रशिक्षण देना है। अगला पॉइंट है, समूह सदस्यों को दिया जाने वाला एक प्रशिक्षण सत्र 3 दिन का होगा, साथ ही प्रत्येक सत्र का फोटोग्राफ लेना अनिवार्य है। अगला पॉइंट है, तीनों प्रशिक्षण सत्रों के बीच कम से कम 7 दिन का गैप होना चाहिए और प्रत्येक FL-CRP को माह में 9 दिन का कार्य मिलेगा। तो FL-CRP का प्रशिक्षण सत्र क्या है इसके बारे में भी जान लीजिए। FL-CRP आवंटित गांव में जाएंगी और एक दिन में 3 से 4 स्वयं सहायता समूहों के अधिकतम 30 से 35 समूह सदस्यों को ही प्रशिक्षण दे सकती हैं। प्रत्येक प्रशिक्षण सत्र 3 दिन का होगा एवं प्रत्येक सत्र 3 से 4 घंटे का होगा। तीनों सत्र के विषय निम्नानुसार होंगे। पहला सत्र जो है वित्तीय योजना एवं विभिन्न बैंकिंग चैनल के बारे में समूह की महिलाओं को जानकारी दी जाएगी। दूसरा सत्र बचत एवं क्रेडिट कैसे करना है इसके बारे में भी बताया जाएगा। और तीसरा सत्र है बीमा एवं पेंशन, इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। तो सरकार के द्वारा बैंक के माध्यम से जो भी स्कीमें चलाई जा रही है तो सभी स्कीमों के बारे में समूह की महिलाओं को जानकारी FL-CRP दीदी के द्वारा दी जाएगी। यह भी जानकारी दी जाएगी कि कुल कितनी प्रकार की बैंकें हैं और कौन सी बैंक सरकारी है, कौन सी बैंक प्राइवेट है, किस बैंक में आप पैसा जमा करेंगी तो आपका पैसा सुरक्षित रहेगा और किस बैंक में आप पैसा जमा करेंगी तो आपका पैसा असुरक्षित रहेगा। सभी बैंकिंग चैनल के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। स्वयं सहायता समूह की दीदियां अपने स्वयं के धन का कुशल पूर्वक प्रबंधन कैसे करें, बैंकों से लिए गए ऋण का कुशल पूर्वक ब्याज मूलधन का प्रबंधन कैसे करें, बैंक के द्वारा चलाई जाने वाली स्कीमों के बारे में जानकारी जैसे पर्सनल बचत खाता खुलवाना, पर्सनल बचत खाते पर आधार सीडिंग, नॉमिनी दर्ज करवाना, फिक्स डिपॉजिट, मुद्रा लोन, बचत, जनधन खाता खुलवाना, KCC, bank loan, बीमा कवर, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा, प्रधानमंत्री दुर्घटना बीमा, पेंशन, अटल पेंशन, कैशलेस व्यवस्था, बैंक की NPA इत्यादि की जानकारी देने हेतु स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत FL-CRP का चयन किया जा रहा है। FL-CRP स्वयं सहायता समूह ग्राम संगठन एवं संकुल स्तरीय संघ की बैठकों में जाएंगी, दीदियों के साथ बैठकर वार्ता करेंगी, संवाद करेंगी और इन सभी स्कीमों के बारे में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को जानकारी प्रदान करेंगी, महिलाओं को जागरूक करेंगी। तो यही सारे कार्य जो है FL-CRP दीदी के द्वारा किया जाएगा।
जब इतना सारा कार्य FL CRP करेंगी तो उनको प्रतिमाह मानदेय कितना मिलेगा, इसके बारे में भी जान लीजिए। तो FL CRP मानदेय एवं भत्ते, तो इसमें देखिए FL CRP को एक माह में 9 दिन का काम दिया जाएगा। तो इसमें मानदेय 435 रुपया प्रतिदिन के हिसाब से दिया जाएगा। मोबाइल भत्ता 500 रुपया प्रति माह दिया जाएगा। प्रशिक्षण हेतु यात्रा भत्ता 100 रुपया प्रतिदिन के हिसाब से आपको दिया जाएगा। इसी हिसाब से जो है FL CRP का मानदेय बनेगा और यह मानदेय कार्य आधारित मानदेय ही इनको दिया जाएगा। कोई फिक्स नहीं है कि प्रतिमाह इतना मानदेय FL CRP को दिया जाएगा। तो चलिए अब आगे जान लेते हैं FL CRP की नौकरी में आवेदन करने हेतु योग्यता पात्रता चयन प्रक्रिया क्या होगी। तो दीदी देखिए, इस नौकरी में केवल स्वयं सहायता समूह की दीदी ही आवेदन कर सकती हैं, कोई अन्य महिला इस नौकरी में आवेदन नहीं कर सकती है। समूह सदस्य की उम्र 21 से 45 वर्ष होनी चाहिए। समूह सदस्य के पास स्मार्टफोन होना अनिवार्य है और स्मार्टफोन को अच्छे से चला लेती हूँ, क्योंकि दीदी सारा कार्य जो है ऑनलाइन तरीके से ऐप के माध्यम से किया जाएगा। अगला पॉइंट है, समूह सदस्य को कम से कम हाई स्कूल पास होना जरूरी है और शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र होना जरूरी है। उसके बाद अगला पॉइंट है, समूह सदस्य अपने समूह में कम से कम 12 बैठकों में उपस्थित हो चुकी हो और आवेदिका का समूह जो है ए ग्रेड का होना चाहिए। यदि इतनी योग्यताएं आपके अंदर हैं दीदी तो आप इस नौकरी के लिए आवेदन कर सकती हैं। तो इस नौकरी में आवेदन कैसे करें, आवश्यक दस्तावेज क्या क्या लगेगा, चलिए इसके बारे में भी हम आप सभी को बता देते हैं। तो दीदी देखिए, इस नौकरी का आवेदन जो है ऑफलाइन तरीके से ही किया जाएगा और इस नौकरी का आवेदन आप अपने संकुल स्तरीय संघ या ब्लॉक पे जाइए, स्वयं सहायता समूह के कार्यालय यानी राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के कार्यालय पे जाइए, ब्लॉक मिशन मैनेजर के पास आप आवेदन कर सकती हैं। जब आपके ब्लॉक से यह वैकेंसी निकलेगी आप सभी दीदियों को ग्राम संगठन संकुल स्तरीय संघ के माध्यम से जानकारी दी जाएगी, आप इस नौकरी में आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, आवेदन करने हेतु आवश्यक दस्तावेज क्या लगेगा, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, बैंक पासबुक का फोटोकॉपी, समूह का दस्तावेज लगेगा, जो स्वयं सहायता समूह सदस्य पासबुक मिला है उसकी भी फोटोकॉपी लगेगी, passport size photo, mobile number, यही सारे जो है दस्तावेज लगेंगे इस नौकरी में आवेदन करने हेतु। तो दीदी देखिए, इस नौकरी में आपकी लिखित परीक्षा एवं इंटरव्यू होगा। जो दीदी लिखित परीक्षा एवं इंटरव्यू को पास कर लेंगी उसी दीदी का चयन FL CRP के रूप में किया जाएगा। FL CRP की नौकरी में जो लिखित परीक्षा होगी उसमें किस प्रकार के प्रश्न उत्तर आएंगे उसके बारे में भी जान लीजिए। तो दीदी देखिए, महिला जब PAPER देंगी तब समूह से संबंधित प्रश्न, खाता खोलना, आमदनी खर्च, बचत से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसलिए आपको अपने समूह से संबंधित सभी जानकारियां पहले से ही तैयार करके रख लेनी है और उन्हें अच्छे से पढ़ लें। परीक्षा पास होने के बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, जिसमें आपसे जो प्रश्न पेपर में पूछे गए होंगे उन्हीं से संबंधित प्रश्न यहाँ पर भी पूछे जाएंगे इंटरव्यू में भी। उसके बाद दीदी जब आपका चयन FL-CRP के रूप में कर लिया जाएगा, आपको जो है मिशन के द्वारा प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। चयनित संभावित FL-CRP का आवासीय प्रशिक्षण कार्यक्रम 6 से 7 दिन जिला वित्तीय साक्षरता केंद्र FLCC RSETI के माध्यम से इनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षण के माध्यम से FL-CRP दीदी को उनके कार्य एवं उत्तरदायित्व के बारे में संपूर्ण जानकारी सिखाई एवं बताई जाएगी कि कैसे उनको फील्ड वर्क में जाकर के कार्य करना है। तो दीदी जान लीजिए एक ब्लॉक में कुल कितनी FL-CRP रखी जाएंगी, FL-CRP की तैनाती का आधार क्या है। तो दीदी देखिए FL-CRP का चयन सभी जिले के सभी ब्लॉक में किया जाएगा। प्रत्येक ब्लॉक को 4 क्लस्टर में बांटकर न्यूनतम 8 से 10, न्यूनतम 2 FL-CRP प्रति क्लस्टर का चयन किया जाएगा। सक्षम गाइडलाइन के आधार पर FL-CRP की संख्या प्रति ब्लॉक 8 से 10 रखी गई है, यानी प्रत्येक ब्लॉक पर जो है 8 से 10 FL-CRP का चयन किया जाएगा और प्रत्येक क्लस्टर में 2-2 FL-CRP की नियुक्ति की जाएगी। यानी FL-CRP जो है क्लस्टर लेवल फेडरेशन की कैडर है और इनको मानदेय एवं भत्ता संकुल स्तरीय संघ के माध्यम से ही भुगतान किया जाएगा। तो दीदी यही है FL-CRP की नौकरी, क्योंकि दीदी सभी ब्लॉकों में अलग अलग समय पर FL-CRP की नौकरी निकलती रहती है, दीदियां आवेदन करती रहती हैं। तो दीदी यदि आप लोग यह नौकरी करना चाहती हैं तो आप लोग अपने अपने ब्लॉक पे जानकारी कर लीजिए। यदि आपके ब्लॉक पर वैकेंसी आई हो तो आप भी इस नौकरी के लिए आवेदन कर दीजिए। तो दीदी आशा करते हैं कि आज की यह वीडियो आप सभी दीदियों को पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो दीदी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आप सभी को स्वयं सहायता समूह, ग्राम संगठन एवं स्वयं सहायता समूह से संबंधित नई से नई जानकारी बराबर अपने इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।